भारत एक कृषि प्रधान देश है, ये बात हम बार बार कह रहे हैं और ये भी हमें पता है कि भारत की लगभग सत्तर प्रतिशत जो जनसंख्या है वो कृषि कार्य में लगी हुई है। या हम ये कहें कि यहाँ की जो अधिकतर जनसंख्या है उसके भरण पोषण का एकमात्र साधन कृषि है। और इस प्रकार जैसे जैसे भारत की जनसंख्या बढ़ती जा रही है वैसे वैसे कृषि पर इस जनसंख्या का दबाव भी लगातार बढ़ता जा रहा है। ये बात हम कई बार कह चुके हैं। स्वतंत्रता के पहले की यदि स्थिति की हम बात करें तब तो ये बहुत ही दयनीय स्थिति थी। अब जैसे ही भारत ने स्वतंत्रता प्राप्त की उसके बाद बहुत से सुधार कार्य कृषि के क्षेत्र में किए गए हैं, लेकिन इन सब के बावजूद इसमें और प्रयास जो है वो करना बाकी है, इतना ही काफ़ी नहीं है। और अभी भी भारत में कृषि से संबंधित जो समस्याएँ हैं वो बनी हुई हैं। तो हम देखते हैं कि कौन-कौन सी समस्या है जो भारत की कृषि के संदर्भ में सभी कृषकों को इसका सामना करना पड़ता है या इसकी भारतीय अर्थव्यवस्था पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं प्रति व्यक्ति भूमि की कम उपलब्धता। हम बार-बार कह रहे हैं कि जनसंख्या का दबाव बढ़ता जा रहा है और चूँकि जनसंख्या का लगातार दबाव बढ़ता जा रहा है तो हम सभी को पता है कि भारतीय समाज में भारतीय समाज की जो व्यवस्था है उसकी जब हम बात करते हैं तो देखते हैं कि यदि एक पिता की चार संतान हैं तो सभी में उस उनकी जो पिता की पैतृक संपत्ति है उसका बंटवारा होता है। तो इस प्रकार से जो भूमि का आकार है वो क्रमशः छोटा होता जाता है। तो हम ये देखते हैं कि जहाँ सबसे पहले जब एक ज्वाइंट रूप में सभी लोग एक साथ रह रहे हैं तब जहाँ पर 20 एकड़ ज़मीन है किसी भी कृषक के पास, अब उसकी संतानों में बंटवारे के बाद हम देखेंगे कि ये प्रति व्यक्ति भूमि की जो उपलब्धता है वो मात्र पाँच एकड़ रह जाएगी। तो इस प्रकार से ये भारतीय समाज की जो व्यवस्था है उसके कारण हम देखते हैं कि भूमि की जो उपलब्धता है, प्रति व्यक्ति भूमि की उपलब्धता की हम बात करेंगे तो ये बहुत ही कम है, जिसके कारण हम उचित रूप से वहाँ पर उपकरणों और औजारों का प्रयोग नहीं कर सकते।
दूसरा हम देखते हैं कृषि भूमि का असंतुलित वितरण। तो पहले जब हम बात किए थे तो भाई तब हमारे भारत में जमींदारी प्रथा का प्रचलन था। हालाँकि हमने बात की कि जैसे ही स्वतंत्रता प्राप्ति हुई तो जमींदारी प्रथा का जो ये जो प्रथा चल रही थी उसका उन्मूलन किया गया, निराकरण किया गया और उसके बाद बहुत से भूमि सुधार कार्यक्रम और चकबंदी प्रथा प्रथा जो है वो लागू की गई। जो बड़े किसान थे जिनके पास बहुत अधिशेष में भूमि की उपलब्धता थी, उन, उनसे लेकर जो है छोटे किसानों का छोटे किसानों को उन भूमि का वितरण कर दिया गया। मतलब भूमि का की जो सीमित मात्रा है उसको फिर से उसके वितरण में इस बात को लागू किया गया। लेकिन इन सब के इन सब कार्यक्रमों के चलने के बाद भी हम देखते हैं कि ये समस्या अभी तक पूरी तरह से आ, सही नहीं हुई है, ठीक नहीं आ, की गई है और अभी भी ये हमारे सामने आ, ये जो समस्या है वो बनी हुई है। फिर हम देखते हैं फसलों की न्यून उत्पादकता। चूँकि भूमि का आकार छोटा है, जोत का आकार छोटा है, तो हम देखेंगे कि जोत का छोटा आकार होने के कारण वहाँ पर हम किसी भी प्रकार के उन्नत बीज, उर्वरक और जो कृषि उपकरण हैं उनका प्रयोग अच्छी तरह से नहीं कर पाते हैं, या भूमि का आकार भी छोटा हो जाता है और किसान भी छोटे हैं जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, जो इन सभी का खर्च वहन नहीं कर पाते और इस कारण हम देखते हैं कि फसलों की न्यून उत्पादकता हमें भारत में देखने को मिलती है। साथ ही हम नेक्स्ट देखते हैं कि कृषि पर जनसंख्या का दबाव तो है ही, हमने बात की है कि जिसके कारण भूमि का असमान वितरण है और प्रति व्यक्ति जो भूमि की उपलब्धता है वो भी कम मात्रा में है। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं कि फसलों के भंडारण की समस्या। आप आए दिन बारिश के मौसम में या हम ये कहें कि जहाँ पर जिन गोदामों में फसलों की कटाई के बाद किसानों से जो फसलें खरीदी जाती हैं सहकारी विभागों के द्वारा और उनका भंडारण किया जाता है, तो ये धान या जो भी फसलें हैं, हम धान, गेहूं, ज्वार, बाजरा, जिस भी फसल की बात करें तो वो खुले में ऐसे ही पड़े हुए होते हैं। और जब अचानक से बारिश हो जाती है तो आए दिन आप ये न्यूज़ चैनल में देखते होंगे, न्यूज़पेपर में पढ़ते होंगे कि कितनी अधिक मात्रा में फसलें जो हैं वो अनाज जो है वो सड़ जाते हैं। तो हमारे भारत में और हम विशेषकर अपने छत्तीसगढ़ में भी देखेंगे कि फसलों के भंडारण की, उचित भंडारण की, उनके उचित रख रखाव की एक प्रमुख समस्या जो है वो यहाँ बनी हुई है।
वर्षा की अनिश्चित अनिश्चितता है। नेक्स्ट हम जब बात करते हैं तो वर्षा की अनियमितता और अनिश्चितता जो है ये तो प्रमुख समस्या है ही, क्योंकि पूरे भारत के साथ साथ हमारे छत्तीसगढ़ में भी जो कृषि है वो पूरी तरह से मानसून पर डिपेंड होती है, निर्भर होती है। और इसी के कारण हम देखते हैं कि कहीं पर सूखा पड़ रहा है, कहीं बहुत अधिक बारिश के कारण जो है वो फ़सलें सड़ जाती हैं। कभी ऐसा देखने को मिलता है कि पूरी फ़सल जो है वो पककर तैयार होने को है और अचानक बहुत तेज बारिश या तूफानी मौसम के कारण पूरी फ़सलें जो हैं वो बर्बाद हो जाती हैं और ख़राब हो जाती हैं। तो वर्षा की अनिश्चितता और अनियमितता एक प्रमुख समस्या है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि सिंचाई के साधनों का भी अभाव है। अभाव है या हम ये कह सकते हैं अपर्याप्त मात्रा में है, क्योंकि मानसून अनिश्चित और अनियमित है तो सिंचाई ही जो है वो हमारा एक प्रमुख साधन हो सकता है कि हम अपनी फ़सलों के अधिक से अधिक उत्पादन के लिए उस पे सिंचाई के माध्यम से उसका अधिक उत्पादन प्राप्त कर पाएँ। हालाँकि हमने देखा था कि आज़ादी के बाद बहुत सी बहुउद्देशीय योजनाएँ जो हैं वो सिंचाई के उद्देश्य से तैयार की गई हैं, लेकिन फिर भी अभी हम ये कह सकते हैं कि ये अपर्याप्त है। जितनी मात्रा में हमें सिंचाई सुविधाओं का विस्तार चाहिए उतने उतनी मात्रा में इसका जो विस्तार है वो अभी तक नहीं हो पाया है। जोत का छोटा आकार एक प्रमुख समस्या है। हमने अभी ही बात की थी कि चूँकि भारतीय समाज जो है वहाँ पर पैतृक संपत्ति के बंटवारे का जो चलन है उसके कारण हम देखेंगे कि एक बड़ी भूमि या बड़े खेत के जो हैं वो छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए जाते हैं और चूँकि ये जोत का छोटा आकार हुआ तो वहाँ पर किसी भी प्रकार से हम आधुनिक तकनीक उपकरणों का प्रयोग नहीं कर पाते हैं। और नेचुरली है कि ये सब चीज़ का उपयोग जब हम नहीं कर पा रहे हैं आधुनिक तकनीक का, तो इसकी कमी हमें उत्पादकता में देखने को मिलेगी, फसलों की उत्पादकता में। फिर हम बात करते हैं आ, अगली जो समस्या है आपकी वो किसानों में गरीबी और अशिक्षा। जो ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे हैं आ, वो इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे। आ, जब बच्चे शाला जाते हैं तो आ, जैसे ही फसल की कटाई का समय होता है या बुआई का या हम जो निंजाई का समय होता है ये बात करते हैं, तो वो जो शाला जाने वाले बच्चे हैं वो भी उस समय आ, स्कूल नहीं जाते और छुट्टी ले लेते हैं, या हम ये कहें कि अपने पेरेंट्स के साथ, माता-पिता के साथ वो खेतों में काम करने, मजदूरी करने के लिए चले जाते हैं।
और कुछ जो परिवार हैं, ये हम देखेंगे कि जहाँ पर जिनकी आय का सोर्स बहुत कम है या कृषि मजदूरी से प्राप्त जो इनकम है, आय है, वही उनकी आय का प्रमुख साधन है, जीवन चलाने का प्रमुख साधन है। तो बच्चे जहाँ छोटे में तो वो अपने माता-पिता की हेल्प करते ही हैं, सहयोग के लिए वो खेत जाकर अपनी क्षमता के अनुसार कार्य करते ही हैं, लेकिन जैसे ही वो थोड़े बड़े हो जाते हैं तो उनकी शिक्षा जो है वो बीच में ही छूट जाती है और वो अपने माता-पिता के सहयोग के लिए खेतों में काम करने या मजदूरी करने के लिए उनके साथ लग जाते हैं। तो भारत में और विशेषकर हम अपने छत्तीसगढ़ में भी देखेंगे कि जो कृषक हैं उनमें शिक्षा का जो है वो बहुत अभाव होता है, क्योंकि गरीबी जो है वो एक प्रमुख कारण है जो उन्हें शिक्षा प्राप्त करने से रोकती है। वो अपने बच्चों को भी अपने साथ कार्य में लगा लेते हैं और वो शाला जाने से वंचित रह जाते हैं। फिर अगली जो समस्या है वो है श्रम प्रधान कृषि। हम देखते हैं कि हमारे भारत में आ, पूरे मतलब अधिकांश क्षेत्रों की हम जब बात करते हैं जहाँ पर हरित क्रांति का प्रयोग किया गया है, उन क्षेत्रों को यदि हम छोड़ दें तो अधिकांश राज्यों में, अधिकांश प्रदेशों में हम देखेंगे कि जो श्रम प्रधान है वो कृषि की जाती है। हालाँकि कृषि में श्रम की आवश्यकता तो होती ही है, उसके बिना तो कृषि कार्य संभव नहीं है, लेकिन ऐसे कार्य कृषि में जो उपकरणों के माध्यम से, यंत्रों के माध्यम से कम समय में और अच्छी तरह से किए जा सकते हैं, चूँकि जोत के छोटे आकार और कृषकों में गरीबी, अशिक्षा, ये कुछ ऐसे कारण हैं जिनके कारण वहाँ पर जो हम आधुनिक तकनीक का प्रयोग किसानों के द्वारा नहीं किया जा सकता या नहीं करते हैं। तो इसके इसके कारण हम देखेंगे कि वहाँ पर कृषि में या फसलों की उत्पादकता की मात्रा हमें बहुत ही कम देखने को मिलती है। फिर अगली जो समस्या है वो है प्रशिक्षण का अभाव। कोई भी कार्य को बहुत बेहतर ढंग से करने के लिए हमें उस कार्य में दक्षता या दक्ष होना जो है, दक्षता का होना या दक्ष होना बहुत आवश्यक है। और ये चीज़ जो है वो आ, उस कार्य के लिए प्रशिक्षण से और बेहतर ढंग से संभव हो पाती है।
तो कृषि कार्य में भी वही स्थिति है कि यदि हम किसानों को, कृषकों को ये प्रशिक्षण दे दें कि उनके क्षेत्र में उन जिस स्थान पर वो रह रहे हैं या हम कहें कि जो उनका खेत है, उनकी ज़मीन जो है, पहले वहाँ पर मृदा का परीक्षण कर लिया जाए कि किस प्रकार की मृदा जो है वहाँ पर है और फिर उसके बाद फिर ये निर्णय लिया जाए कि उस मृदा में कौन सी फसल का उत्पादन बेहतर हो सकता है, अधिक अच्छा हो सकता है, अधिक उत्पादन हम प्राप्त कर सकते हैं। और उसके बाद उसमें कितनी मात्रा में कीटनाशकों का या उर्वरकों का प्रयोग किया जाए, किस प्रकार के यंत्र का प्रयोग किया जाए, अगर ये सारे प्रशिक्षण जो हैं वो किस कृषकों को, किसानों को दिए जाएं तो हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि हम अपने देश की अलग-अलग सभी प्रकार की जो फसलें हैं या हम कहें कि अपने कृषि के उत्पादन को आ, में बढ़ोतरी के बेहतर प्रभाव हमको देखने को मिलेंगे। तो इस पर भी हमें ध्यान दिया जाना चाहिए कि जो हमारे देश के जो किसान हैं उन्हें कृषि विभाग के द्वारा प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाए और पहले से ही ये सुनिश्चित कर लिया जाए कि किसी पर्टिकुलर भूमि पर किस प्रकार की मृदा है, किस आ, कैसी फसल लगनी चाहिए, उसमें कितनी मात्रा में उर्वरक और कीटनाशकों का प्रयोग जो है वो होना चाहिए, जिससे हम बेहतर उत्पादन प्राप्त कर पाएँ। इसके अतिरिक्त भी हम देखेंगे कि और बहुत सारी समस्याएं हैं, जैसे सरकारी जो नीतियां बनती हैं, हालांकि हमने बात की थी कि भाई आईएडीपी और आईएएपी या जो अलग-अलग प्रकार के सहकारी संस्थाएं हैं और बैंकों के माध्यम से उन्हें कर्ज देने के लिए, कर्ज माफ़ी के कम ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराने की बहुत सारी व्यवस्थाएं की गई हैं, लेकिन इसे अभी भी और बेहतर और प्रभावी ढंग से लागू नहीं किया जा सकता है, या हम ये कहें कि इसके अभी और अधिक ज़्यादा प्रचार और प्रसार की आवश्यकता है, जिससे ये सभी छोटे और बड़े सभी प्रकार के किसानों तक इनकी पहुंच हो पाए और सभी किसान जो हैं ये इन, आ, इनका फ़ायदा या लाभ ले सकें। तो आ, ये हो गई आपकी भारतीय कृषि की कुछ समस्याएं। ये हमने जो भारतीय कृषि की कुछ समस्याओं की बात की, अब हम बात कर लेते हैं कि कृषि की इन समस्याओं के निदान के लिए या कृषि के विकास के लिए शासन के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से और अलग-अलग नीतियां बनाई गई हैं और इन नीतियों के माध्यम से जो कृषि की ये समस्याएं हैं उनके निदान का एक प्रयास जो है वो तो किया जा रहा है। अब ये कौन-कौन से या किस प्रकार से इन समस्याओं का निदान किया जा रहा है, इसमें कुछ पॉइंट्स पर हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे आ, कुछ देर पहले हमने बात भी की थी कि स्वतंत्रता के बाद जमींदारी प्रथा का उन्मूलन कर दिया गया। जैसे भूमि की अधिकतम सीमा का निर्धारण किया गया है जिसपे सभी लोगों को समान रूप से भूमि का वितरण हो जाए। फिर कृषि में कृषि के जो जोत का आकार है या खेतों को आ, खेतों का जो आकार है वो बढ़ाने के लिए चकबंदी प्रथा जो है वो लागू की गई, जिसमें हम देखेंगे कि जिन किसानों के जो खेत हैं वो अलग-अलग जगहों पर बिखरे हुए थे, उन्हें एक स्थान पर करके चकबंदी प्रथा को लागू किया गया है। इसके साथ ही जो भूमिहीन कृषि मजदूर थे या जिनके पास भूमि नहीं थी, उन्हें कृषि भूमि जो है वो प्रदान की गई है। फिर हम देखेंगे कि कृषि के कार्य के लिए कृषकों को, किसानों को प्रशिक्षण भी प्रदान किया जा रहा है। हालांकि इसमें और अभी बेहतर प्रयास किए जाने आवश्यक हैं, लेकिन फिर भी ये एक छोटा प्रयास जो है वो इसकी शुरुआत हो चुकी है कि उन्हें प्रशिक्षण दिया जाए। फिर हम देखेंगे कि जो किसान हैं उनके लिए ऋण की व्यवस्था, पहले उन वो जो कर्ज लेते थे, ऋण जो लेते थे, वो बहुत अधिक ब्याज दर पर उन्हें उपलब्ध होते थे और वो ब्याज चुकाते चुकाते अपने जो कृषि यंत्र या कृषि में जो आधुनिक तकनीक का उपयोग कर ही नहीं पाते थे और अपने जीवन यापन के लिए बस वो उत्पादन कर पाते थे। अब क्योंकि वो उनके पास पैसे ही नहीं है तो बाकी चीज़ों में वो उस पूंजी को नहीं लगा पाते थे। अब आ, ये व्यवस्था की जा रही है या आ, उनके लिए ये नीतियाँ बनाई जा रही हैं कि सभी किसानों को कम ब्याज दर पर आ, या हम ये कहें कि उचित ब्याज दर पर उन्हें ऋण उपलब्ध कराया जाए, जिससे वो आधुनिक तकनीकी का जो प्रयोग है वो कर पाएँ। ग्रामीण क्षेत्रों में हम देखेंगे कि शिक्षा का भी व्यापक रूप से प्रचार प्रसार किया जा रहा है। बैंकों के माध्यम से भी उन्हें कम ऋण कम ब्याज पर ऋण जो है वो उपलब्ध कराया जा रहा है। कृषि जो है उसकी मानसून पर निर्भरता को कम करने के लिए बहुत सी बहुउद्देशीय परियोजनाएं जो हैं उनका विकास किया गया है, जिससे कृषि का मानसून कृषि का मानसून पर जो निर्भरता है उसे कम किया जा सके और सिंचाई सुविधाओं का विकास हो सके। इसके साथ हम देखेंगे कि किसानों के जो कृषि क्षेत्र में हैं अलग-अलग रिसर्च या अनुसंधान है, इसे भी बढ़ावा दिया जा रहा है, जिससे हम उन्नत किस्म के जो बीज हैं उनका प्रयोग करके अधिक से अधिक जो उत्पादन है फसलों का वो प्राप्त कर पाएँ। इसके लिए बहुत स्थानों पर, अलग-अलग स्थानों पर कृषि अनुसंधान केंद्रों की स्थापना भी की गई है। इसके बाद हम देखेंगे कि किसानों को उनके जो फसल का उत्पादन है उसका उचित मूल्य दिलाने के लिए न्यूनतम सरकारी मूल्य जो है उसका निर्धारण किया गया है, जिसे हम एमएसपी के नाम से जानते हैं। एमएसपी या समर्थन मूल्य भी कहते हैं, जिससे सभी किसानों को उनकी फसल का उचित मूल्य प्राप्त हो पाए। तो ये कुछ समस्याओं के निदान के लिए उपाय किए गए हैं और इन्हें इससे बहुत हद तक हमने देखा है कि कृषि के क्षेत्र में हमने सुधार किया है और इसमें थोड़े बहुत जो है और प्रयास करने अभी बाकी हैं, या ये कार्य हम कहें कि निरंतर विकास की तरफ अग्रसर हो रहा है। अब हम देखते हैं कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले, मतलब आज़ादी के पहले जो हमारी स्थिति थी और अभी वर्तमान तक हमने भारतीय कृषि में जो उपलब्धियां प्राप्त की हैं, तो वो कौन-कौन सी उपलब्धियां हैं, इनकी हम चर्चा करते हैं।